Hello friends, welcome to kids study corner. आज हम करने वाले हैं englishgrammar class three class four के बच्चों के लिए। आज का हमारा टॉपिक है propernoun. Propernoun क्या होती है? देखिए, हम बच्चों को नाउन तो पढ़ा देते हैं, बट propernoun कैसे बच्चों को एक्सप्लेन करें, कई बार वो गलती हो जाती है। तो सिंपली सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन क्या होती है उसको देख लेते हैं। A propernoun is the name given to something to make it more specific. किसी भी एक चीज़ को बहुत ज़्यादा स्पेशल बनाने के लिए, उसको विशेष बनाने के लिए हम propernoun का यूज़ करते हैं। जैसे कि सिंपली आप इसे देख पा रहे हो, ये क्या है? ये कैट है, ठीक है। कैट क्या है? commonnoun है। बट कैट को अगर हमने फीडो नाम दे दिया तो वो क्या हो गया? propernoun हो गया। अब यहाँ पर एक हमें मैन दिखाई दे रहा है, एक आदमी दिखाई दे रहा है। तो सिंपली बहुत सारे आदमी होते हैं, बहुत सारे मैन होते हैं, ठीक है। बट जब हम उसका नाम दे देते हैं मोहन, तो क्या हो जाता है, मोहन जो है वो उसका propernoun हो गया, उसको एक प्रॉपर नाम हमने दिया हुआ है। जैसे ही आईफिल टावर, ऐसे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बने हुए हैं हमारे, ताजमहल है, इंडिया गेट है, लाल किला है। तो जो लाल किला है, इंडिया गेट है, ताजमहल है, वो हमारा propernoun होता है। सो, एक चीज़ ध्यान रखने वाली है, a propernoun always begins with a capital letter. जब भी आप propernoun को लिखते हैं वो हमेशा आपको कैपिटल लेटर में मिलेगा, यानी कि ए बी सी डी जब भी आप लिखते हैं तो बड़ी ए बी सी डी के अंदर आपको propernoun का शुरुआत दिखेगी। अब डिफरेंस देखते हैं, what is the differencebetweencommonnoun and propernoun. First, so a propernoun is used for a specific person, place और थिंग। propernoun हम किस चीज़ के लिए यूज करते हैं? किसी भी स्पेशल चीज़ के लिए। डिफरेंस देखते हैं, डिफरेंस क्या होने वाला है हमारा। propernoun जैसे कि वॉल्वो, वॉल्वो क्या है? एक कार है। कार तो commonnoun हो गया, बट वॉल्वो जो है एक स्पेशल नाम दिया गया है किसी एक कंपनी को, जिस कार बनाती है उसकी कंपनी को एक नाम दिया है उस कार को, तो वो वॉल्वो है, वो propernoun हो गया और कार जो है हमारा commonnoun हो गया। नेक्स्ट देखते हैं नेस्कैफे, और commonnoun है कॉफ़ी। जैसे कि कॉफ़ी तो हमें बहुत सारे ब्रांड्स की मिल जाएगी, बट अगर आप किसी भी स्पेसिफिक चीज़ के बारे में बोलोगे तब आप बोलोगे नेस्कैफे की कॉफ़ी मुझे लेनी है, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद में आता है बच्चे चॉकलेट्स बहुत सारी खाते हैं। चॉकलेट क्या है? चॉकलेट एक commonnoun है कि चॉकलेट्स है, बहुत सारी कंपनीज चॉकलेट बनाती हैं, अलग-अलग नाम से चॉकलेट आती है, बट जब आप बोलते हो कैडबरी तो वो propernoun हो जाता है। जब आप बोलते हो डेयरी मिल्क तो वो propernoun हो जाता है। जब आप बोलते हो मिल्की बार तब वो propernoun हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो उसको एक स्पेशल अलग से हमने नाम दिया हुआ है।
दोनों में डिफरेंस क्या है हमने देख लिया ना। propernoun में क्या होता है, a propernoun is used for a specific person, place और थिंग। किसी भी स्पेशल चीज़ के लिए, स्पेसिफिक पर्सन के लिए, व्यक्ति के लिए, किसी भी जगह के लिए या फिर थिंग के लिए हम उसे यूज करते हैं। और एक commonnoun is use for a class of person, place और थिंग। ठीक है, सिंपली हमें ये चीज़ समझ में आ गई है। नेक्स्ट देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर दिए हुए हैं जिससे कि हमें ये जो टॉपिक है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। How to spot a commonnoun और अ propernoun. एक commonnoun और एक propernoun को हम कैसे पता लगा सकते हैं? So a commonnoun answers the following, answer the question, what is it, ये क्या है, what is it. तो हम बोलते हैं ना ये ब्रिज है, it is a bridge, ये एक ब्रिज है, सिंपली हमने बोल दिया तो वो commonnoun है। बट जब हम बोलते हैं a propernoun answers the question what it its name, जब हम किसी भी चीज का नाम पूछते हैं तब होते हैं वो propernoun. जैसे कि what is name, ये भी ब्रिज है बट इस ब्रिज का नाम क्या है, इसका नाम क्या है, टावर ब्रिज। तो ये सिंपली टावर ब्रिज जो है वो हमारा हो गया propernoun. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम एक और चार्ट देखेंगे जिस चार्ट में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से propernoun, ये सॉरी ये जो है काउंटेबल और अनकाउंटेबल नाउन है, इनके बारे में भी हम रीड करेंगे। सो काउंटेबल नाउन्स कौन सी होती हैं? Noun that can be counted are called countable noun. जिन भी चीज़ों को हम काउंट कर सकते हैं, जैसे कि कोई बुक हो गया, कोई टॉय है, पेंसिल है, बॉय um, है, कोई टेबल है, सोफा है, पलंग है, कोई इंसान है, कुछ लोग खड़े हुए हैं, ठीक है, उनको हम सबको काउंट कर सकते हैं, तो उन सबको हम क्या बोलते हैं, काउंटेबल नाउन। अब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे कि nouns that can not be count called uncountable noun, जिनको हम काउंट नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल के लिए वाटर है, वाटर को आप नाप सकते हो बट उसको काउंट नहीं कर सकते। सॉल्ट है, सॉल्ट को भी आप काउंट नहीं कर सकते, एक एक दाना कितना हम काउंट करेंगे, नहीं कर सकते ना। ऐसे ही कोई भी इंफॉर्मेशन है, हमारे पास में कितनी इंफॉर्मेशन है तो हम उसको भी काउंट नहीं कर सकते। शुगर हो गई, शुगर को भी हम नहीं काउंट कर सकते। हमारे हेयर कितने हैं, तो ये जो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम काउंट नहीं कर सकते हैं, उन्हें हम अनकाउंटेबल नाउन कहते हैं। तो आज के टॉपिक में सिंपली हमने देखा है propernoun, what is the propernoun, आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा कि propernoun स्पेसिफिक नाम जब किसी चीज़ का होता है उसको हम propernoun कहते हैं।
और काउंटेबल और अनकाउंटेबल, काउंटेबल जिसको हम काउंट कर सकते हैं, जिस भी चीज़ को काउंट किया जा सकता है उसको हम काउंटेबल नाउन कहते हैं। और जिस चीज़ को काउंट नहीं किया जा सकता है, जो लिक्विड फॉर्म में होती है या फिर जो ऐसी फॉर्म में होती है जो हमें दिखाई नहीं देती है, उसको हम अनकाउंटेबल नाउन कहते हैं। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप चाहते हैं इसकी वर्कशीट मैं आपके साथ में शेयर करूं, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.